मेरे प्रिय साथियों, आज मैं आपको एक ऐसे रहस्यमयी मंदिर bhilat dev dham के बारे में बताऊंगा जो Madhya Pradesh राज्य के barwani ज़िले में स्थित है। दोस्तों, मेरी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मैं इसमें आपको पूरी जानकारी दूंगा कि आप यहां कैसे पहुंचें, कहां ठहरें, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा दोस्तों। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आइए मेरे साथ घूमें bhilat dev dham। ये है bhilat dev dham जो barwani के nangalwadi जगह पर स्थित है और यहाँ से महाराष्ट्र का बॉर्डर बिल्कुल नज़दीक है। nangalwadi गांव से मैं वॉक करता हुआ सतपुड़ा की हरी भरी वादियों को देखते हुए, यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य का नज़ारा देखते हुए मैं bhilat dev dham पहुँचा। यहाँ पहुँचने के लिए आपको सबसे पहले पहुँचना होगा इंदौर। इंदौर आप देश के सभी छोटे बड़े शहरों से ट्रेन के माध्यम से पहुँचा जा सकता है। इंदौर से bhilatdev nangalwadi की दूरी तकरीबन एक सौ साठ किलोमीटर है। इंदौर रेलवे स्टेशन से दो किलोमीटर की दूरी पर है Naulakha bus stand. Naulakha bus stand से आपको nangalwadi के लिए बस मिल जाएंगी। पूना और बॉम्बे को जाने वाली सारी बसें julwania होके जाती हैं। julwania से nangalwadi की दूरी तकरीबन बारह किलोमीटर है। इंदौर से हर आधे घंटे में बॉम्बे पूना के लिए बसें हैं। इन बसों का नॉर्मल किराया होता है two hundred fifty rupees per person. Julwania से nangalwadi आप यहाँ की लोकल बस के द्वारा पहुँच सकते हो। nangalwadi गांव से मंदिर की दूरी तकरीबन पाँच किलोमीटर रह जाती है। रहने की बात करें तो दोस्तों, आपको यहाँ आठ सौ नौ सौ रुपये की रेंज में अच्छे से अच्छा कमरा रहने के लिए आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर मार्केट है, छोटे मोटे रेस्टोरेंट हैं जहाँ पर आप शॉपिंग और खाना पीना कर सकते हो। मंदिर के लिए आप nangalwadi से यहाँ के लोकल टेम्पू को भी बुक कर सकते हो। और यहाँ से महाराष्ट्र का बॉर्डर बिल्कुल नज़दीक है। मैं तो दोस्तों आपको यही कहूँगा, आप कभी भी यहाँ आएँ तो वॉक करके ही मंदिर जाएँ, क्योंकि बीच-बीच में आपको सतपुड़ा की पहाड़ियों के शानदार दृश्य देखने को मिलेंगे। दोस्तों, मंदिर काफ़ी चढ़ाई पर है, आपको थोड़ी दिक्कत होगी चढ़ने में, लेकिन दोस्तों इन प्राकृतिक सौंदर्य को देखते देखते आपका सफ़र बहुत अच्छा कट जाएगा।
Baba bhilat dev का जन्म Madhya Pradesh के हरदा ज़िले में हुआ था। बाबा अपनी चमत्कारी शक्तियों और लीलाओं से परिवार और ग्रामवासियों को आश्चर्यचकित किया करते थे। बाबा bhilat dev तंत्र विद्या के बहुत बड़े विद्वान थे। इन्होंने तंत्र विद्या भगवान शिव और पार्वती माता के देख रेख में सीखा था। बाबा bhilat dev अपनी तांत्रिक विद्याओं से देश भर में जाकर कई तांत्रिकों को पराजित किया, जो अपने तंत्र विद्याओं से लोगों पर गलत प्रयोग करते थे। बाबा bhilat dev का विवाह बंगाल की राजकुमारी राजल के साथ हुआ था। बाबा अपनी शक्तियों से लोगों की सेवा के लिए nangalwadi गांव को चुना और अपने अपनी तपस्या के लिए बाबा ने सतपुड़ा की ऊंची पहाड़ी के शिखर पर अपना स्थान ले लिया। इसलिए इस मंदिर को शिखर धाम के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर के चारों तरफ आपको हरियाली खाई ही नज़र आएगी दोस्तों। बहुत ही शानदार व्यू यहाँ से दिखाई देता है। कहा जाता है बाबा के दरबार में जो भी अपनी मनोकामना लेकर आता है उसकी मनोकामनाएं बाबा पूर्ण करते हैं। इस मंदिर की बहुत मान्यता है। ये भी कहा जाता है दोस्तों कि इस मंदिर में एक किन्नर आई थी मन्नत लेकर कि बाबा आप सबकी मुराद पूरी करते हो, मेरी भी मुराद पूरी कीजिए, मुझे एक बच्चा चाहिए। तब बाबा के आशीर्वाद से वो किन्नर गर्भवती हो गई। गर्भवती की पीड़ा और दर्द को वो किन्नर सह न सकी और उसकी तत्काल वहीं मृत्यु हो गई। आज भी वहाँ पर उस किन्नर की समाधि मंदिर के बगल में है। कहते हैं जिस स्त्री को शिशु नहीं हो रहा होता वो यहाँ पे बाबा के दर्शन करने के लिए आती हैं तो बाबा के आशीर्वाद से उनको संतान की सुख प्राप्ति होती है। नाग पंचमी के अवसर पर यहाँ एक भारी मेले का आयोजन किया जाता है, जिस समय देश के कई जगहों से श्रद्धालुओं की काफ़ी भीड़ यहाँ उमड़ पड़ती है। इस मंदिर के चारों ओर आपको बस खाई और हरी भरी वादियाँ ही नज़र आएंगी दोस्तों। बड़ा अच्छा शानदार व्यू यहाँ से देखने को मिलता है। बस दोस्तों यही कहानी थी इस मंदिर की। अब मैं आपसे अलविदा चाहूँगा दोस्तों, बाय बाय। अब हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।